आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ आलू के बारे में। जब आप लोग आलू खोदते हैं तो काफ़ी लोग ये क्वेश्चन होता है कि हम आलू तो खोदते हैं लेकिन हमारे आलू काफ़ी कट जाते हैं, किन गलतियों की वजह से आलू हमारे सही तरीके से नहीं खुद पाते हैं। तो मैं आप लोगों को इसमें एक एक चीज़ बताने वाला हूँ कि आलू को खुदाई करते वक्त हमें किन किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए जिससे कि हमारे आलू सही तरीके से निकलें। तो चलिए जानते हैं। तो सबसे पहले मैं बात कर लेता हूँ आलू यदि आप लोग खुदाई करते हैं तो आप लोगों को क्या ध्यान रखना है। यदि आप लोग खुरपी या कुदाल की सहायता से खोदते हैं तो आप लोगों को क्या करना है, किनारों पर बहुत ही गहराई में खोदना है कुछ इस तरीके से। इससे क्या होगा कि किनारों से यदि हमारी मिट्टी अच्छी तरीके से निकल जाएगी तो बीच में भी निकल जाएगी। तो इस तरीके से आप लोगों को इस तरीके से इतना गहराई लेना है कि दोनों तरफ से यदि हम आलू की जो मेड़ी होती है उसमें यदि हम, हम खुरपी या फावड़ा डालते हैं तो दोनों तरफ से मिट्टी जो होनी चाहिए निकल जानी चाहिए। तो इस तरीके से आप लोगों की जो आलू होंगे बहुत ही अच्छे तरीके से निकल जाएंगे। जो कि देख सकते हैं मैं इसी तरीके से आलू को खोद ले रहा हूँ और देख सकते हैं कुछ इतने बड़े हमारे आलू निकल रहे हैं और जो आलू निकल रहे हैं एक भी कट नहीं रहे हैं। तो इसी तरीके से आप लोगों को खोदना है, खुरपी या फावड़े को बीच में बिल्कुल भी नहीं चलाना है। यदि आप लोग बीच में चलाएंगे तो इससे आलू कटने के चांसेस बहुत होते हैं। तो आप लोगों को ये गलती बिल्कुल भी नहीं करनी है। तो इस तरीके से आप लोग आलू की खुदाई कर सकते हैं। तो देख सकते हैं मैंने आलू को खोद लिया है कुछ, और आलू भी देख सकते हैं कितने बड़े-बड़े कितने मोटे-मोटे आलू हैं। इस तरीके से मैंने इस पर वीडियो बनाया है, यदि आप लोग देखना चाहते हैं तो देख भी सकते हैं। तो यही थी वीडियो, मैं मिलता हूँ नए वीडियो में।